ये है एक घड़ी जो आपको वक्त बताएगी और इस घड़ी के पीछे है एक lighter जो आपका वक्त घटाएगा। और अगर आप घर से बाहर देर रात तक रहकर बीड़ी और सिगरेट पीते हैं और फिर डरते हैं कि कहीं आप गड्ढों में न गिर जाएं, तो घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि इस lighter में एक फ्लैश लाइट भी है। और जिन लोगों को दूर जंगलों में जाकर बीड़ी सिगरेट पीना पसंद है, लेकिन वो डरते हैं कि वो जंगलों में जाकर खो जाएंगे, तो घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि इस घड़ी में यहाँ पर एक कंपास भी दिया हुआ है। और जो लोग अपना lighter घर पर बार बार भूल जाते हैं, उन्हें भी अब कोई ज़रूरत नहीं है चिंता करने की, क्योंकि इस lighter को आप अपनी पैंट से लटका कर कहीं भी ले जा सकते हैं। और ये रहा इस lighter का डब्बा, और यहाँ पर लिखा है क्लासिक और फैशनेबल। तो आप समझ सकते हैं कि कई सदियों से जो है लोगों का मरने के लिए जो है ये एक पसंदीदा तरीका है, क्योंकि ये क्लासिक भी है और ऊपर से फैशनेबल भी है। और जितने भी लोग बीड़ी सिगरेट पीने की वजह से मरते हैं, उनकी मौत पर लोग बस एक ही बात बार बार बोलते हैं, और वो बात ये होती है कि बहुत ही ज़्यादा सिगरेट जो है ये बंदा पीता था, इसे बहुत ज़्यादा हमने समझाया, मर गया साला। तो इस तरह की बातें जो हैं लोग इनकी मौत के दिन पर करते हैं। और ज़रा सोचिए, अगर बीड़ी सिगरेट पीने की बजाय आपकी मौत हुई होती एक जंगल में, कोई शेर आपको खा गया होता या फिर कोई मगरमच्छ आपको निकल गया होता या किसी जहरीले सांप ने आपको डस लिया होता, तो लोग आपकी बहादुरी के किस्से सुनाते। डिनर टेबल पर लोगों को एक बहुत ही शानदार कहानी मिलती और लोग कहते कि यार बहुत ही ज़्यादा बहादुर बंदा था, जंगल गया था, उसे शेर खा गया, मगरमच्छ निकल गया। और सोचिए अगर आप एक पैराशूट उड़ा रहे होते और पैराशूट फट जाता, तो लोग कहते कि यार बड़ा ही बहादुर बंदा था, पैराशूट फट गया, लेकिन नीचे गिरने तक बंदा उड़ता रहा, बिल्कुल एक आज़ाद परिंदे की तरह। तो बीड़ी सिगरेट वाली गंदी मौत से अच्छा है कि आप एडवेंचर के बीच में मरें। और आपने टीवी में वो ऐड तो देखी ही होगी कि मुकेश सिर्फ 25 साल का था। तो देखिए, ये सिर्फ 25 साल के मुकेश के साथ ही नहीं हो सकता, ये 55 साल के महेश के साथ भी हो सकता है और 85 साल के नरेश के साथ भी हो सकता है। तो आज ही बीड़ी सिगरेट पीना छोड़ दें, क्योंकि ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक है। लेकिन अगर आपका कहना है कि आप सिर्फ अभी style के लिए बीड़ी सिगरेट पीते हैं और बाद में छोड़ देंगे, तो आप दुनिया के सबसे बड़े गधे हैं, सबसे बड़े। तो फैसला आपके हाथ में है, या तो बीड़ी सिगरेट पीकर सड़ सड़ कर मरें या फिर किसी एडवेंचर के बीच मरें, पैराशूट उड़ाएं, किसी शेर से सामना करें या फिर माउंटेन क्लाइंबिंग करें और अपने परिवार को एक यादगार किस्सा दें ताकि वो मरने के बाद भी आपको याद रखें कि कितना बहादुर बंदा था। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मिलते हैं अगले वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा।